पद्म पुराण में कहा गया है, कार्तिक मास के समान कोई मास नहीं, सतयुग के समान कोई युग नहीं, वेदों के समान कोई शास्त्र नहीं और गंगा के समान कोई तीर्थधाम नहीं। कार्तिक सभी मासों में श्रेष्ठ है। हरे कृष्णा, ओम नमः शिवाय। प्रिय भक्तगणों, आज हम श्रवण करेंगे सात बहुओं की कहानी। एक बूढ़ा ससुर था, उसकी सात बहुएं थीं। उसने अपनी बहुओं से कहा कि कल से कार्तिक स्नान आरंभ होने वाला है, मैं कार्तिक स्नान करना चाहता हूँ, क्या तुम मुझे कार्तिक स्नान करवा दोगी? छोटी बहू ने मना कर दिया और कहा, नहीं पिताजी, हम आपको सुबह सुबह कार्तिक स्नान नहीं करवा पाएंगे। तब उसने अपनी सबसे बड़ी बहू से पूछा तो वह सबसे बड़ी बहू ने कहा, जी जी पिताजी, ठीक है, मैं आपको कार्तिक स्नान करवा दूंगी। अगले दिन से ससुर ने कार्तिक स्नान करना शुरू कर दिया तो बड़ी बहू सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर अपने ससुर के स्नान के लिए कुएं से जल भरकर ले आती। ससुर के नहाने के बाद उनकी धोती धोकर वही आंगन में सुखा देती। जब वह धोती सूखती थी तो उसमें से जो पानी बूंदें टपकती वह नीचे हीरे मोती में बदल जाती। ऐसे ही थोड़े दिन बीत गए। छोटी बहू ने देखा कि बड़ी बहू जो धोती धोकर सुखाती है, उसकी जो बूंदें नीचे जमीन पर गिरती हैं वह हीरे मोती बन जाती हैं। तो क्यों ना हम पिताजी को कल से कहें कि हमारे यहाँ पर आकर स्नान करें। अब देखिए, वे लालची बहू अपने ससुर से ऐसा ही कहती है। तब बूढ़ा ससुर बोला, कोई बात नहीं, मुझे तो कार्तिक स्नान करना है, कल से तुम्हारे यहाँ स्नान कर लूँगा। जैसे ही अगले दिन ससुर कार्तिक स्नान करते हैं और वे बहू जल भर कर ले आती है और ससुर की धोती धोकर और सुखाकर जैसे ही आंगन में डालती है तो पानी की बूंदें टपकती हैं, उसमें से हीरे मोती बनने की बजाय वहां पर कीचड़ ही कीचड़ हो जाता है। छह बहुओं ने बारी बारी से ऐसा देखा, लेकिन किसी के भी आंगन में हीरे मोती नहीं बने। वे अपने ससुर से कहती हैं, पिताजी हमसे यह नहीं होगा, यहाँ पर तो सारे में कीचड़ ही कीचड़ हो गया है, आप जाओ और बड़ी बहू के घर में ही कार्तिक स्नान करो। ससुर अगले दिन से फिर बड़ी बहू के घर जाकर स्नान करना शुरू कर देता है। जैसे ही बड़ी बहू ससुर के स्नान करने के पश्चात अपने ससुर की धोती धोकर सुखाती है, वह फिर से पानी की बूंदों से हीरे मोती बनने शुरू हो जाते हैं। कार्तिक स्नान अब खत्म होने जा रहा था तो ससुर ने अपनी बड़ी बहू से कहा, मैं ब्राह्मणों को भोजन करवाना चाहता हूँ और उसके साथ ही सारे घर वाले भी भोजन करेंगे। बड़ी बहू बोली, कोई बात नहीं पिताजी, मैं आपका भोजन बना दूंगी।
आप जाकर ब्राह्मणों को और बाकी के सब घर वालों को निमंत्रण दे दें। ससुर जाकर ब्राह्मणों को निमंत्रण देता है और जाकर अपने छह बहुओं को भी भोजन के लिए निमंत्रण देता है। छह बहुओं ने कहा, अगर बड़ी बहू घर में रहेगी तो हम भोजन के लिए नहीं आएंगे, लेकिन जब हम आएं तो उसे कह देना कि वह कहीं बाहर चली जाए। ससुर उनकी यह बात सुनकर परेशान हो जाता है और वापस बड़ी बहू से आकर कहता है कि छोटी बहुओं ने ऐसा कहा है। तो बड़ी बहू बोली, कोई बात नहीं पिताजी, मैं सबका खाना बनाकर रख दूंगी और ब्राह्मणों को भोजन करवा दूंगी, और जब छोटी बहू आएगी तब मैं खेत में चली जाऊंगी। बड़ी बहू ऐसा ही करती है। अगले दिन बड़ी बहू ब्राह्मणों को भोजन करवाकर और दो रोटी अपने पल्ले में बांधकर खेत में चली जाती है। उन रोटी को बड़ी बहू चिड़ियों को खिला देती है और साथ ही साथ कहती है, राम जी की चिड़िया राम जी का खेत, राम जी की चिड़िया राम जी का खेत। उधर छह बहू आकर खाना खाती हैं और जाते हुए बचे हुए खाने में मिट्टी और कंकड़ डाल देती हैं। जब बड़ी बहू खेत से वापस घर आती है तो ससुर कहता है कि सबने भोजन कर लिया, बहू अब तुम भी भोजन कर लो, पता नहीं छोटी बहुओं ने कुछ छोड़ा है या नहीं। वह बोली, कोई बात नहीं पिताजी, अगर भोजन नहीं होगा तो मैं दोबारा बना लूँगी। लेकिन जैसे ही वह रसोई में जाती है, खाने का ढक्कन उठाकर देखती है तो खीर के कटोरे में सोने चांदी हीरे मोती भरे पड़े हैं। और जैसे ही वह रोटी के कटोरे का ढक्कन उठाकर देखती है, वह भी हीरे मोती और जेवरात से भरा होता है। यह सब वह अपने ससुर को बताती है। तो ससुर कहता है कि यह सब तुम्हारी निस्वार्थ सेवा का फल है बहू, जो तुमने मुझे निस्वार्थ भाव से कार्तिक स्नान कराया है। इससे कार्तिक महाराज ने खुश होकर तुम्हारा घर धन्य धान और सौभाग्य से भर दिया। अब देखिए, अगले दिन जब बड़ा बेटा खेत में जाकर देखता है तो खेत में भी उसके फसल सोने चांदी से लहलहा रहे थे। बड़े बेटे और बड़ी बहू के घर में इतनी धन संपत्ति देखकर उनके छोटे भाई और छोटी बहुएं अपने आप को कोस रहे थे कि हमने क्यों शुरू में ही ससुर जी को कार्तिक स्नान के लिए हाँ क्यों नहीं कहा। हे कार्तिक के भगवान, हे कृष्ण भगवान, जैसा आपने बड़ी बहू को दिया वैसा सबको देना। इस कहानी कहने वाले, सुनने वाले और हुंकार भरने वाले को देना। जय श्री कृष्णा। ओम नमः शिवाय। अब आइए सुनते हैं कार्तिक मास के साथ सुनी जाने वाली अनिवार्य रूप से माता तुलसी की कथा।
एक बार एक गांव में एक बुजुर्ग महिला रहा करती थी। वह सुबह ही पूजा पाठ करती थी। वह रोज तुलसी माँ की पूजा करती थी और वह बुजुर्ग महिला रोज तुलसी माँ से कहती थी, हे तुलसी माता, सबकी दाता, मैं तेरा विड़ला सींचूं, तू निस्तार कर मेरा। हे तुलसी माँ, तू मुझे बहू दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठा मीठा गास दे, बैकुंठ में वास दे, चटक की चाल दे, पटक की मौत दे, चंदन का काठ दे, रानी सा राज दे, दाल भात का भोजन दे, ग्यारस की मौत दे और कृष्ण जी का कंधा दे। वह बुजुर्ग महिला हर कार्तिक महीने में तुलसी माता की पूजा करती और उनके विड़ले को रोज सींचती। तुलसी माता बुजुर्ग महिला की बात सुनकर धीरे धीरे सूखने लगी। तभी भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि तुलसी माता सूखती जा रही हैं। तभी एक दिन भगवान श्री कृष्ण तुलसी माता जी के पास प्रकट हो गए और भगवान श्री कृष्ण ने तुलसी माता से पूछा, हे तुलसी, तुम क्यों सूख रही हो? सभी महिलाएं तुम्हारी पूजा करती हैं और तुमको सींचती हैं, लेकिन फिर भी तुम सूखती जा रही हो, क्या कारण है इसका? जिसके बाद तुलसी माता ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे प्रभु, एक बुजुर्ग महिला मेरे पास रोज आती है और रोज एक ही बात बोलती है, हे तुलसी माता, सबकी दाता, तेरा विड़ला सींचती हूँ, तू कर निस्तार मेरा। तू मुझे बहू दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठा मीठा गास दे, वैकुंठ में वास दे, चटक की चाल दे, पटक की मौत दे, चंदन का काठ दे, रानी सा राज दे, दाल भात का भोजन दे, ग्यारस की मौत दे और कृष्ण जी का कंधा दे। हे भगवान, मैं उस बुजुर्ग महिला की सारी मनोकामनाएं पूरी कर सकती हूँ, लेकिन उसकी एक मनोकामना पूरी नहीं कर सकती। मैं श्री कृष्ण जी का कंधा कहाँ से दूंगी? प्रिय भक्तगणों, तभी भगवान श्री कृष्ण जी तुलसी माता की बात सुनकर मंद मंद मुस्कुराने लगे और फिर भगवान श्री कृष्ण ने तुलसी माता जी से कहा, हे तुलसी, हे देवी, तुम चिंता मत करो। जब वह बुजुर्ग महिला की मृत्यु होगी तब मैं स्वयं उसको कंधा देने आऊंगा और तुम उस बुजुर्ग महिला से यह बता देना। जिसके बाद भगवान श्री कृष्ण जी तुलसी माता को यह बताकर वहां से अदृश्य हो गए। अब क्या था, धीरे धीरे बुजुर्ग महिला की तबीयत खराब हो गई और एक दिन जब एकादशी का दिन था तो उसी दिन उस बुजुर्ग महिला की मृत्यु हो गई। तभी उस बुजुर्ग महिला के आसपास रहने वाले सभी लोग आ गए और उस बुजुर्ग महिला की अंतिम संस्कार के लिए उनको जैसे ही उठाया तो वह बुजुर्ग महिला वहां से किसी भी व्यक्ति से नहीं उठी। तभी कुछ गांव वाले कहने लगे, यह बुढ़िया माई तो भगवान की बड़ी भक्तिन बनती थी और कहती थी कि वह भगवान की सबसे बड़ी भक्त है। अब क्या हुआ, अब तो यह उठ ही नहीं रही है। लगता है यह झूठ बोलती थी, यह भगवान की भक्ति नहीं, यह तो ढोंग करती थी। अरे यह तो ढोंगी है, यह तो पापिनी है, किसी से भी नहीं उठ रही है। प्रिय भक्तगणों, भगवान अपने भक्तों का निरादर होते हुए कैसे देख सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण वहां तुरंत प्रकट हो गए और उन्होंने एक बच्चे का रूप धारण किया और सभी से कहने लगे कि मैं इस बुजुर्ग महिला के कान में कुछ कहूँगा जिससे वह बुजुर्ग महिला हल्की हो जाएंगी और आप सभी लोग उनको आराम से उठा सकेंगे। यह सुनकर सभी लोग बहुत ही आश्चर्यचकित हो गए और कहने लगे, ऐसा कैसे हो सकता है। और सभी लोगों ने उस बच्चे को उसे नन्हा बालक समझकर वहां से भगा दिया। लेकिन वहां पर उपस्थित एक बुजुर्ग आदमी ने उस बच्चे से कहा, बेटा जाओ, तुम्हें जो कुछ कहना है वह कह लो। प्रिय भक्तगणों, लेकिन यह सभी लोगों को पता नहीं था कि बच्चे के रूप में भगवान श्री कृष्ण खुद ही वहां आए हैं उस बुजुर्ग महिला को कांधा देने के लिए। जिसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने उस बुजुर्ग महिला के पास गए और उनके कान में जाकर कहने लगे, माई मन की निकाल दे, पीताम्बर की धोती ले, मीठा मीठा घास ले, बैकुंठ में वास ले, चटक की चाल ले, पटक की मौत ले, चंदन का काठ ले, और हे माता अब तू श्री कृष्ण जी का कंधा भी ले। भगवान श्री कृष्ण के इतना बोलते ही वह बुजुर्ग महिला हल्की हो गई और फिर भगवान श्री कृष्ण ने सभी लोगों के साथ मिलकर उस दिन उस बूढ़ी माँ को कंधा दिया और उस बुजुर्ग महिला का अंतिम संस्कार किया, जिसके बाद उस बुजुर्ग महिला को मोक्ष की प्राप्ति हो गई और इस प्रकार वह बूढ़ी मैया भगवान विष्णु के वैकुंठ लोक में चली गई। एक बार प्रेम से बोलिए जय माता तुलसी। प्रिय भक्तगणों, आइए अब श्रवण करते हैं तुलसी माता की आरती। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो।
धन तुलसी पूरण तप कीनो, सालिग्राम बनी पटरानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। जाके पत्र मंजरी कोमल, श्रीपति कमल चरण लपटानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। धूप दीप नैवेद्य आरती, पुष्पन की वर्षा वर्षानी नमो नमो। हरि की पटरानी नमो नमो, तुलसी महारानी नमो नमो। छप्पन भोग वती शो व्यंजन, बिन तुलसी हरि एक नमानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। सभी सखी मैया तेरो यश गावे, भक्ति दान कीजे महारानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। जय जय तुलसी माता मैया, सब जग की सुखदाता, सबकी वर माता नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। सब योगों से ऊपर, सब रोगों से ऊपर, रज से रक्षक करे सबकी भवत्राता नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। जय तुलसी माता। हरे।
आपकी काया निशा जैसी है, आप वर्ण में श्याम हैं, आपके मुखमंडल से तेज चमकता है, आप सभी गुणों में निपुण हैं। हे बुद्धदेव, आपको दंडवत प्रणाम। मेरा और अपने भक्तों का उद्धार करो। प्रिय भक्तगणों, बुधवार का व्रत करने वाले भक्तों को सभी प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं। भगवान बुद्धदेव को ग्रहों का राजकुमार कहा जाता है। वे देवगुरु बृहस्पति के पुत्र हैं।
इसी कारण आज के दिन, बुधवार के दिन, बुध देवता के निमित्त पूजा व्रत कथा का श्रवण करने से दुख दारिद्रता का नाश होता है। विद्यार्थी को विद्या, धनार्थी को धन, नौकरी की आकांक्षा रखने वालों को नौकरी, व्यापारी को व्यापार में लाभ मिलता है। आज मैं सुना रही हूँ बुधवार के दिन सुनी जाने वाली भगवान बुद्ध देव की बड़ी ही दुर्लभ पौराणिक व्रत कथा। एक बार महर्षि वशिष्ठ राजा मानधाता के दरबार में पहुँचे। सूचना मिलने पर राजा ने द्वार पर आकर महर्षि का स्वागत किया। तदनंतर सभा में ले जाकर उनका आदर सत्कार किया। उन्होंने कहा, हे गुरुजी, आप प्रजा के कल्याणार्थ कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे मेरी संपूर्ण प्रजा कष्टों से मुक्त होकर स्वर्गारोहण करे। वशिष्ठ जी ने राजा की बात सुनकर कहा, हे राजन, तुमने बड़ा ही उत्तम प्रश्न किया है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति परोपकार की बात नहीं सोचता, केवल अपना ही लाभ देखता है। इसके लिए मैं तुमसे एक ऐसी व्रत का वर्णन करता हूँ जिसके करने से प्राणी सभी सांसारिक सुखों को भोग कर अंत में विष्णु लोक को जाता है। वशिष्ठ जी ने राजा मानधाता से कहा, हे राजन, बहुत समय पहले तुम्हारे पूर्वज निमि महाराज ने इस व्रत को किया था। महाराज निमि के वंशज मिथिला देश जनकपुर में राज्य करते थे। महाराज निमि आध्यात्मिक विद्या के प्रकांड विद्वान थे। उन्होंने अपनी विद्या के गर्भ में आकर एक बार बुद्ध देवता की पूजा का उपहास किया, जिसके फलस्वरूप बुद्ध देव ने रुष्ट होकर उनके राज्य को नष्ट कर दिया। दूसरे राजाओं ने राज्य पर आक्रमण करके महाराज निमि को मार डाला। राजा की मृत्यु के पश्चात आक्रमणकारी सेना ने नगर को चारों ओर से घेर लिया। रानी ने विचार किया, अब हमारे शेष परिजन भी शत्रु द्वारा मार डाले जाएंगे, अतः अच्छा यही होगा कि हम सब चुपके से नगर के बाहर निकल जाएं। महल के गुप्त मार्ग से निकलकर रानी अपने पुत्र एवं पुत्री के साथ वन में चली गई। कई दिनों तक वे तीनों वन में भूख प्यास से तड़पते रहे। किसी प्रकार वे भटकते हुए उज्जैनी नगरी में जा पहुंचे। बड़ी चेष्टा करने के बाद रानी को एक ब्राह्मण के घर में धान कूटने और आटा पीसने का काम मिल गया। रानी के बच्चे भूख से छटपटा रहे थे। रानी से बच्चों का दुख देखा नहीं गया। उसने सात चुटकी गेहूं का आटा बच्चों को खाने के लिए दे दिया। बच्चे उसे कच्चा ही खाने लगे। शाम को ब्राह्मण द्वारा उन्हें मजदूरी के रूप में बहुत सा आटा मिला, जिससे वे अपनी भूख को शांत कर सकें। रानी को अपनी चोरी याद न रही, परंतु यमराज की वही खाता में उसकी चोरी लिख ली गई थी। धीरे धीरे समय बीतता गया। रानी और राजकुमार की सेवाओं से ब्राह्मण देवता बहुत ही प्रसन्न थे। कई बार उनके भेद को ब्राह्मण ने जानना भी चाहा, किंतु हर बार रानी ने उस बात को टाल दिया। एक दिन ब्राह्मण ने उस बालक की हस्तरेखाएं देखकर कहा, यह बालक तो कोई राजकुमार है। इसकी रेखाओं से ऐसा जान पड़ता है कि यह किसी दिन बहुत बड़े साम्राज्य का स्वामी होगा। मुझे ऐसा विश्वास हो रहा है कि तुम लोगों पर किसी देवता का प्रकोप हुआ है, जिसके फलस्वरूप तुम्हें अपार कष्ट भोगना पड़ रहा है। रानी के नेत्रों में आंसू छलक आए। उसने ब्राह्मण के पैर पकड़कर उस कष्ट के निवारण का उपाय पूछा। ब्राह्मण ने कहा, तुम लोगों पर बुद्ध देवता का प्रकोप है, अतः तुम लोग उनका व्रत करो और कथा सुनो। ऐसा करने से तुम्हारा दुख निश्चित ही दूर हो जाएगा। ब्राह्मण ने पूजा एवं व्रत की सारी विधि बतला दी। ब्राह्मण के कथना अनुसार वे तीनों प्राणी बुद्ध देवता की आराधना एवं व्रत करने लगे। बुद्ध के व्रत और उनकी कथा सुनने से बुद्ध देवता निमि रानी और राजकुमार पर प्रसन्न हो गए। उन्होंने उसके पिता निमि का राज्य दिलाने का निश्चय किया। बुद्ध देवता के प्रभाव से मिथिला नगरी में विप्लव हो गया। प्रजा ने नए राजा को मारकर खदेड़ दिया और निमि के पुत्र की खोज आरंभ कर दी। दूत लोग खोजते हुए ब्राह्मण के आश्रम में उज्जैनी जा पहुंचे। वहां से वे लोग राजकुमार को अपने देश ले गए और उसे राज सिंहासन पर बिठाकर उसका राजाभिषेक किया और राजकुमारी का विवाह धर्मराज के साथ हो गया एवं उस आश्रयदाता को राजगुरु का पद दिया गया। राजकुमारी महाराज धर्मराज के महल में चली गई। महाराज के महल में सदैव बंद रहने वाले सात गुप्त द्वार थे। धर्मराज ने उस द्वारों को खोलने के लिए राजकुमारी को मना किया था। निषेध के कारण राजकुमारी की उत्सुकता बढ़ गई। एक दिन जब धर्मराज कार्यवश बाहर गए हुए थे, तब राजकुमारी ने चुपके से एक द्वार खोल डाला। वह द्वार राजमहल से नरक की ओर गया था। राजकुमारी ने देखा कि वहां पर अनेक अन्य लोगों के साथ उसकी माता भी तेल के गरम कड़ाहे में उबाली जा रही हैं। प्रिय भक्तगणों, अपनी आयु पूर्ण करने के बाद राजकुमारी की माता का देहांत हो गया था। अब मरने के बाद वे नरक में चली गई थी। यही सब राजकुमारी ने देखा। इस दृश्य से उनकी व्यग्रता और अधिक बढ़ गई। उसने एक एक करके सभी दरवाजों को खोलकर देखा और सभी जगहों में अपनी माता को यातना सहते हुए पाया।
धर्मराज के लौटने पर उसने अपने माता की दुर्दशा की बात कही। उत्तर में धर्मराज ने बतलाया, तुम्हारी माता ने ब्राह्मण के आटे में से सात चुटकी आटा चुरा कर तुम लोगों को खिलाया है और उसी पाप का यह फल उसे भोगना पड़ रहा है। राजकुमारी द्वारा धर्मराज से प्रायश्चित का विधान पूछने पर उन्होंने कहा, तुम सब लोग बुध देवता का व्रत करो तो तुम्हारी माता का उद्धार हो जाएगा। धर्मराज के कथनानुसार राजकुमारी के परिवार वालों ने भक्ति पूर्वक बुध देवता का व्रत किया। इस प्रकार उन लोगों ने सत्ताईस बुधवार तक विधि पूर्वक व्रत किया। व्रत की समाप्ति पर खीर और मालपुए का भोग बुध देवता को अर्पित करके एक हजार ब्राह्मणों को भोजन कराया और उन्हें पांच पांच गायें एवं दक्षिणा स्वरूप स्वर्ण की मुद्राएं दी। नगर भर में घूम नगर भर में धूमधाम के साथ बुद्ध देवता का प्रसाद वितरित किया गया। व्रत के प्रभाव से बुद्ध देवता ने प्रकट होकर उन्हें वरदान दिया कि मिथिला राज्य के वंश में बहुत दिनों तक अक्षय बना रहेगा तथा उसकी माता नरक की यातनाओं से छूटकर विमान द्वारा स्वर्गारोहण करेंगी। उसी समय मांगलिक ध्वनि के बीच स्वर्ग से विमान भूतल पर उतरा और देखते ही देखते राजा निमि की रानी विमान में बैठकर सत्यधाम को चली गई। उसी दिन से सभी लोग देश भर में बुद्ध देवता का व्रत करने लगे। राजा मानधाता से वशिष्ठ जी ने कहा, राजन, तुम भी अपने संपूर्ण प्रजाओं से इस व्रत का पालन करवाओ। ऐसा करने से तुम्हारे राज्य में श्री वृद्धि होगी, व्रती को अंत में वैकुंठ की प्राप्ति होगी। वशिष्ठ जी के आदेशानुसार मानधाता के राज्य में घर घर में बुद्ध देवता का व्रत एवं पूजन किया जाने लगा। इसके फलस्वरूप राजा को सभी प्रकार का सुख सौभाग्य प्राप्त हुआ। अतएव जो प्राणी इस मंगलदायक व्रत को करता है वह सभी सुखों को भोग कर अंत में परम धाम को प्राप्त होता है। इसी प्रकार से बुधवार की दूसरी कथा के अनुसार किसी गांव में रामू नामक एक व्यक्ति रहता था। वह एक बार अपनी ससुराल में गया। वहां वह कई दिनों तक सम्मान पूर्वक रहने के बाद एक दिन अपने ससुर से बोला, पिताजी, आप मेरी पत्नी का विदाई कर दें, अब मैं अपने घर को जाना चाहता हूँ। उत्तर में ससुर ने उससे कहा, आज बुधवार का दिन है, मेरे यहाँ बुधवार के दिन कन्या की विदाई नहीं की जाती, अतः तुम किसी दूसरे दिन चले जाना। ससुर द्वारा बार बार निषेध किए जाने पर भी रामू विदाई के लिए दुराग्रह करने लगा। रामू के हट करने पर उसके ससुर ने अपने कन्या को रामू के साथ विदा कर दिया।
घर से थोड़ी दूर जाने पर रामू की पत्नी को प्यास लग गई। रामू जल की खोज में पत्नी को अकेला छोड़कर कुछ दूर निकल गया। रामू की अनुपस्थिति में उसके वाहन रथ पर रामू का हम शकल एक दूसरा व्यक्ति आ बैठ गया। जब रामू लौटकर वापस आया तो वहां दूसरे रामू को देखकर उसे महान आश्चर्य हुआ। अंत में साहस करके पहले रामू ने दूसरे रामू से क्रोधपूर्वक पूछा, तुम मेरे रथ में क्यों बैठे हो? दूसरे रामू ने कहा, यह स्त्री मेरी है, अतः मैं ही इस रथ पर बैठने का अधिकारी हूँ। पहले रामू ने उसकी बात का कड़ा विरोध करते हुए कहा, यह स्त्री मेरी है, मैं इसे अपने ससुराल से विदा कराकर घर लेकर जा रहा हूँ। इस प्रकार उन दोनों में वाद विवाद होने लगा। आने जाने वालों की भीड़ एकत्रित हो गई, परंतु समस्या का समाधान न हो सका। रामू की पत्नी भी अब दुविधा में पड़ गई। इस बात की सूचना राजा को मिली। राजा ने सिपाहियों को जांच पड़ताल के लिए घटनास्थल की ओर भेजा। घटनास्थल का निरीक्षण करके सिपाहियों ने पहले वाले रामू को दोषी जानकर गिरफ्तार कर लिया। रामू मन में बहुत ही दुखी होकर भगवान से अपने उद्धार के लिए प्रार्थना करने लगा। इसी समय आकाशवाणी सुनाई पड़ी, रामू, तेरे ससुर द्वारा मना करने पर भी तू बुधवार के दिन अपने ससुराल से अपने पत्नी की विदाई कराकर ले आ रहा है, इसीलिए तुझे इसका फल भोगना ही पड़ेगा। यदि तुम बुध देवता से क्षमा याचना करो तो तुम्हारा उद्धार हो सकता है। आकाशवाणी के अनुसार पहले वाले रामू ने बुध देवता की पूजा करके उनसे क्षमा याचना की। बुध देवता प्रसन्न हो गए, जिसके फलस्वरूप उसे बंधन से मुक्त कर दिया गया। भगवान बुद्ध देव वहीं अंतर ध्यान हो गए। रामू अपने पत्नी के साथ प्रसन्नतापूर्वक घर लौटा। घर आकर उसने प्रत्येक बुधवार को बुध देवता की पूजा करने का नियम बना लिया और प्रत्येक सप्ताह पत्नी सहित बुध देव की पूजा अर्चना करने लगा। प्रिय भक्तों, बुधवार के दिन जो प्राणी इस कथा को पढ़ता या सुनता है, उसे बुधवार के दिन कहीं आने जाने का किसी प्रकार का दोष नहीं लगता, उसकी यात्रा मंगलमय होती है। तो बोलिए बुध देवता की जय, जय हो बुध देवता, जय हो गुरु बृहस्पति के लाल, जय बुध देव। अपने सभी भक्तों का कल्याण करना, उन्हें बल बुद्धि पराक्रम तथा विद्या देना। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।